जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का BA Semester Wala में। आज के इस क्लास में हम लोग कवर करेंगे BA BSc six semester home science, ठीक है। पेपर का नाम है research methodology and gender development. इसमें आपके अच्छा ये पेपर कहाँ का है? ये पेपर आपका माँ शाकंभरी यूनिवर्सिटी का एक क्वेश्चन पेपर है। इसमें आपका 75 प्रश्न पूछा गया था, ठीक है, 75 प्रश्न था और 75 नंबर का था आपका, ठीक है। चले इसमें आपको ध्यान रखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आपके 75 प्रश्न पूछे गए थे और इसमें 75 प्रश्नों को पूरा करना था, ठीक है। 75 प्रश्न पूछे गए थे और पूरे करने थे आपको। किसी किसी विद्यालय में क्या होता है, 75 प्रश्न पूछे जाते हैं लेकिन 65 करने होते हैं, ठीक है। चलें, तो इसीलिए जब भी आप परीक्षा हाल में बैठे, जिनका एग्जाम अभी नहीं हुआ है, ठीक है, यदि आप इस प्रश्न पत्र को 2025, 26, 27, 28 जब भी आप देख रहे हैं, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, इस प्रश्न पत्र को बहुत ध्यानपूर्वक देखेंगे आप, ठीक है। चलें, और जब भी पढ़ेंगे तो यहाँ पर जो आपके निर्देश दिए रहते हैं उसे ज़रूर पढ़ लेंगे, ठीक है। चलें स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखते हैं पहला प्रश्न आपका क्या पूछा गया था, किस शोध डिजाइन में हस्तक्षेप के बिना उसके प्राकृतिक वातावरण में व्यवहार का अवलोकन और रिकॉर्डिंग शामिल है? तो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट था आपका, अवलोकन डिजाइन में, डी ऑप्शन करेक्ट था आपका पहले का। दूसरा प्रश्न आपका पूछा गया था, कौन सा सिद्धांत लिंग स्कीमा के विकास में संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं की भूमिका पर जोर देता है? तो लिंग स्कीमा सिद्धांत है, सी ऑप्शन राइट आपका दूसरे का। चलिए तीसरा प्रश्न आपका क्या पूछा गया है, शोध रिपोर्ट का उद्देश्य क्या है? शोध रिपोर्ट का उद्देश्य होता है अनुसंधान पद्धति और डेटा विश्लेषण तकनीकों को प्रस्तुत करना, बी ऑप्शन राइट आपका तीसरे का। चलिए चौथा प्रश्न आपका पूछा गया था, शोध में नमूना क्या है? शोध में नमूना वो होता है जनसंख्या का एक उपसमूह जिसे अध्ययन के लिए चुना गया है, ठीक है, बी ऑप्शन राइट है आपका चौथे का। प्रश्न नंबर पाँच आपका पूछा गया था, शोध के संदर्भ में डेटा क्या है? शोध के संदर्भ में डेटा शोध प्रक्रिया के दौरान एकत्र किए गए कच्चे तथ्य आंकड़े, सी ऑप्शन राइट है आपका पांचवे का। चलिए अच्छा, अगर आपके पास क्वेश्चन पेपर नहीं है तो Telegram Group JOIN कर लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर आपको वीडियो के ठीक नीचे PDF मिल जाएगा, ये क्वेश्चन पेपर, तो आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, और डाउनलोड करके आप लोग अपना आंसर की मिला लेंगे। और जिनका एग्जाम नहीं हुआ है वो भी डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है, डाउनलोड करके आराम से पढ़ते रहेंगे। चले प्रश्न नंबर छः मैंने बता दिया आपको, ठीक है, सी ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर छः का, किसी शोध के प्रस्ताव में साहित्य समीक्षा का क्या महत्व है? तो मौजूदा साहित्य में अंतराल की पहचान करने और अध्ययन की आवश्यकता को उचित ठहराने के लिए, ठीक है, छठवें का सी ऑप्शन राइट है।
प्रश्न नंबर सात का पूछा गया था, शोध प्रस्ताव का उद्देश्य क्या है? शोध प्रस्ताव का उद्देश्य होता है अनुसंधान योजना और पद्धति की रूपरेखा तैयार करने के लिए। बी ऑप्शन राइट है आपका सातवें का। प्रश्न नंबर आठ पूछा गया था, शोध में साहित्य समीक्षा की क्या भूमिका है? तो साहित्य समीक्षा की भूमिका क्या होती है? पिछले अध्ययनों के निष्कर्षों को सारांशित करने के लिए, ठीक है। शोध साहित्य में समीक्षा पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर ए राइट है। अनुसंधान अंतराल की पहचान करने और वर्तमान अध्ययन की आवश्यकता को उचित ठहराने के लिए बी ऑप्शन भी आपका राइट है, ठीक है। अध्ययन के लिए एक सैद्धांतिक ढांचा प्रदान करने के बिल्कुल डी ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा आठवें का। प्रश्न नंबर नौ पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन असंगठित क्षेत्र में रोजगार की एक सामान्य विशेषता है? तो असंगठित क्षेत्र में रोजगार की जो असामान्य विशेषता होती है, कम वेतन और अनियमित काम के घंटों के लिए, ठीक है। बी ऑप्शन आपका करेक्ट है नौवें का। प्रश्न नंबर दस आपका पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन शोध की विशेषता नहीं है? तो व्यक्तिपरक और पक्षपाती निष्कर्ष, ये आपकी शोध की विशेषता नहीं है, ठीक है। पक्षपाती निष्कर्ष नहीं होता और व्यक्तिपरक भी नहीं होता। बी ऑप्शन राइट आपका दसवें का। प्रश्न नंबर ग्यारह पूछा गया है, असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों के सामने एक प्रमुख चुनौती क्या है? नौकरी सुरक्षा और सामाजिक सुरक्षा लाभों का अभाव है। ए ऑप्शन राइट है ग्यारह का। प्रश्न नंबर बारह क्या पूछा गया है आपका, किस क्षेत्र में अनुसंधान और विकास आर एंड डी गतिविधियों में निवेश की अधिक संभावना है? तो संगठित क्षेत्र में, ठीक है, संगठित क्षेत्र में क्या होता है, अनुसंधान और विकास की गतिविधियों में निवेश करने की अधिक संभावना होती है, ठीक है। चले प्रश्न नंबर तेरह क्या पूछा गया है, उद्यमिता में असफलता और असफलताओं से उबरने की क्षमता को क्या कहा जाता है? तो लचीलापन कहा जाता है। ये ऑप्शन राइट है तेरह का। चलिए प्रश्न नंबर चौदह आपका क्या पूछा गया है, प्रश्न नंबर चौदह पूछा गया है आपका, किसी व्यवसाय के लिए कर्मचारियों को काम पर रखने और बनाए रखने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो मानव संसाधन प्रबंधन कहा जाता है। ये ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है, उद्यमिता में बाजार अनुसंधान का उद्देश्य क्या है? तो संभावित ग्राहकों और प्रतिस्पर्धियों की पहचान करने के लिए, विपणन रणनीतियों को विकसित करने के लिए, उत्पादों या सेवाओं की मांग का आकलन करने के लिए। तो डी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर सोलह क्या पूछा गया है, किस प्रकार की उद्यमिता सामाजिक या पर्यावरणीय मिशन के साथ व्यवसाय बनाने पर केंद्रित है? तो सामाजिक उद्यमिता, ये ऑप्शन राइट है सोलह का।
प्रश्न नंबर सत्रह क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सूक्ष्म उद्यम का उदाहरण है? तो जो आपका एक छोटे परिवार के स्वामित्व वाला व्यवसाय होता है यह आपका सूक्ष्म उद्यम का उदाहरण है। बी ऑप्शन राइट है सत्रह का। प्रश्न नंबर अठारह क्या पूछा गया है आपका, कौन सा सिद्धांत बताता है कि व्यवहार में लैंगिक अंतर माता-पिता, शिक्षकों और साथियों द्वारा लड़कों और लड़कियों के साथ अलग-अलग व्यवहार के परिणाम स्वरूप होता है? तो सामाजिक शिक्षण सिद्धांत होता है। ये ऑप्शन राइट आपका अठारह का। प्रश्न नंबर उन्नीस आपका पूछा गया है इसमें, महिलाओं के लिए उद्यमिता विकास कार्यक्रम का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? तो महिलाओं को आर्थिक और सामाजिक रूप से सशक्त बनाना। सी ऑप्शन आपका राइट है उन्नीस का। प्रश्न नंबर बीस क्या पूछा गया है, कौन सा नारीवादी परिप्रेक्ष्य आमूलचूल राजनीतिक और सामाजिक परिवर्तन के माध्यम से समाज की पितृसत्तात्मक संरचना को चुनौती देने पर केंद्रित है? तो कट्टरपंथी नारीवाद है। बी ऑप्शन आपका राइट है बीस का। ये मॉडल पेपर में भी सारे प्रश्न थे, पता नहीं आप लोगों ने देखा था कि नहीं, और ये आपके क्वेश्चन पेपर में भी था, ठीक है। मैंने बहुत से यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन पेपर सॉल्व करा है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। और सबके क्वेश्चन पेपर अलग-अलग हैं सारे यूनिवर्सिटी के। ये B A B S C home science है ना, तो इसका क्वेश्चन पेपर बिल्कुल अलग है, ठीक है। और भी जितने क्वेश्चन पेपर हैं वो थोड़े आसान है, ये थोड़ा टफ है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। चले, निम्नलिखित में से कौन सा डेटा के सेट में परिवर्तनशीलता की माप है? रेंज है। सी ऑप्शन राइट आपका इक्कीस का। प्रश्न नंबर बाईस क्या पूछा गया आपका, निम्नलिखित में से कौन संस्थागत लिंगवाद का सॉरी लिंगवाद का उदाहरण है? तो ये आपका है समान काम के लिए महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम वेतन देना, ठीक है। ये क्या है, संस्थागत लिंगवाद का उदाहरण है। ये ऑप्शन राइट है आपका। हालांकि ये ऐसा प्रश्न है, इसमें सारे जो दिए हैं ऑप्शन वो सारे आपके करेक्ट हैं, ठीक है। जैसे भर्ती, जहाँ भर्ती होती है, भर्ती प्रथाओं में महिलाओं के खिलाफ भेदभाव हो रहा है, वहाँ भी संस्थागत लिंगवाद है। मीडिया में महिलाओं को निष्क्रिय और आश्रित के रूप में चित्रित करना, परिवार इकाइयों के भीतर सख्त लिंग भूमिकाएं लागू करना, ये सभी आपके कहीं ना कहीं चारों ऑप्शन आपके करेक्ट है, इससे संबंधित हैं संस्थागत लिंगवाद से। लेकिन आपका सबसे बेस्ट आंसर क्या है, समान काम के लिए महिलाओं को पुरुषों की तुलना में कम वेतन देना, ठीक है। ये ऑप्शन राइट है आपका बाईस का। हालांकि देखें यूनिवर्सिटी आपका कोई भी ऑप्शन मान सकती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे इस बात को।
प्रश्न नंबर तेईस क्या है, ध्यान रखेंगे, निम्नलिखित में से कौन गुणात्मक शोध की विशेषता नहीं है? तो इसमें से गुणात्मक शोध की विशेषता हमें खोजना है, कौन सी नहीं है। देखिए पहला ऑप्शन आपका इसमें दिया हुआ है, गुणात्मक शोध की विशेषता नहीं है, यह संख्यात्मक डेटा विश्लेषण पर ध्यान केंद्रित करता है। यही आपका क्या है, शोध, गुणात्मक शोध की विशेषता ये नहीं है। तो पहला ही ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा तेईस का। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न क्या पूछा गया है, शोध रिपोर्ट के किस अनुभाग में आमतौर पर शोध उद्देश्य और परिकल्पनाएं शामिल होती हैं? तो ये परिचय में होती हैं, ठीक है, इंट्रोडक्शन में। ये ऑप्शन राइट है आपका चौबीस का। प्रश्न नंबर पच्चीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा गुणात्मक डेटा का उदाहरण है? गुण-, गुणात्मक डेटा का उदाहरण कौन सा है? अवलोकन और साक्षात्कार प्रतिलेख जो है यह आपका गुणात्मक डेटा का उदाहरण है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर छब्बीस पूछा गया था, निम्नलिखित में से किस नमूनाकरण विधि में जनसंख्या के प्रत्येक नौवें सदस्य का चयन करना शामिल है? तो यह व्यवस्थित नमूनाकरण में। सी ऑप्शन आपका राइट है छब्बीस का। प्रश्न नंबर सत्ताईस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा अनुप्रयुक्त अनुसंधान का उदाहरण है? किसी बीमारी के लिए एक नया टीका विकसित करना, ये अनुप्रयुक्त अनुसंधान का उदाहरण है। सी ऑप्शन राइट है सत्ताईस का। प्रश्न नंबर अट्ठाईस क्या पूछा गया, असंगठित क्षेत्र की स्थितियों में सुधार के लिए निम्नलिखित में से कौन सी रणनीति है? श्रम कानूनों और विनियमों को लागू करना। बी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर उनतीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग आमतौर पर संगठित क्षेत्र का हिस्सा है? तो विनिर्माण संयंत्र जो है आपका, ये, अ, उद्योग आमतौर पर संगठित क्षेत्र का हिस्सा है। सी ऑप्शन आपका करेक्ट है। प्रश्न नंबर तीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा उद्यमियों के लिए स्टार्टअप फंडिंग का सामान्य स्रोत नहीं है? सरकारी अनुदान है। सी ऑप्शन करेक्ट है आपका तीस का। प्रश्न नंबर इकतीस क्या पूछा गया है, पुरुष या महिला होने से जुड़ी सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक विशेषताओं, भूमिकाओं और अवसरों को क्या कहा जाता है? तो इसे, अ, लिंग पहचान कहा जाता है, ठीक है, जेंडर आइडेंटिटी बोलते हैं। और इसका सी ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है, लिंग भूमिका है, ठीक है। तो ये आपके, अ, यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि ऑप्शन नंबर ए मानता है या फिर ऑप्शन नंबर सी आपका मानता है, ठीक है। तो जहाँ तक, अ, हंड्रेड परसेंट आपका ए ऑप्शन आपका करेक्ट होना चाहिए, ठीक है। चले प्रश्न नंबर बत्तीस आपका पूछा गया इसमें, व्यक्तियों या मामलों के उस पूरे समूह के लिए क्या शब्द है जिसका अध्ययन करने में एक शोधकर्ता रुचि रखता है? तो पॉपुलेशन है, जनसंख्या, बी ऑप्शन राइट है आपका बत्तीस का। प्रश्न नंबर तैंतीस क्या पूछा गया है, सामाजिक भूमिका सिद्धांत के अनुसार व्यवहार और अनुभूति में लिंग भेद में क्या योगदान देता है? तो लिंग भेद में विभिन्न भूमिकाओं में समाजीकरण योगदान देता है। सी ऑप्शन राइट है आपका तैंतीस का। प्रश्न नंबर चौंतीस आपका इसमें पूछा गया है, पुरुषों और महिलाओं के बीच संसाधनों, शक्ति और अवसरों के असमान असमान वितरण को क्या कहा जाता है? लिंग असमानता कहा जाता है, ठीक है, जेंडर इनइक्वालिटी बोलते हैं। डी ऑप्शन राइट आपका चौंतीस का। प्रश्न नंबर पैंतीस आपका क्या पूछा गया है, चलिए प्रश्न नंबर पैंतीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सी बाधा आमतौर पर महिला उद्यमियों को सामना करनी पड़ती है? ठीक है, कौन सी बाधा आमतौर पर महिला उद्यमियों को सामना करनी पड़ती है? तो ऑप्शन नंबर डी है आपका, शिक्षा का अभाव है, लैंगिक रूढ़िवादिता है, पूंजी तक पहुंच है, ठीक है, चलें डी ऑप्शन राइट है पैंतीस का। प्रश्न नंबर छत्तीस क्या पूछा गया है, ग्राहकों के लिए मूल्य सृजन के उद्देश्य से इनपुट को आउटपुट में परिवर्तन या फिर परिवर्तित करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो संचालन प्रबंधन बोला जाता है। ये ऑप्शन राइट है आपका छत्तीस का। चलिए ऑपरेशन मैनेजमेंट बोलते हैं। प्रश्न नंबर सैंतीस क्या है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी संगठित क्षेत्र के सामने आने वाली चुनौती नहीं है? तो सीमित बाजार अवसर है। सी ऑप्शन राइट है आपका सैंतीस का। प्रश्न नंबर अड़तीस क्या पूछा गया है, असंगठित क्षेत्र अर्थव्यवस्था में किस प्रकार योगदान देता है? तो सस्ते श्रम का स्रोत प्रदान करके। सी ऑप्शन राइट है आपका अड़तीस का। प्रश्न नंबर उनतालीस क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का शोध डिजाइन नहीं है? तो प्रायोगिक शोध जो है, ठीक है, एक प्रकार का शोध डिजाइन नहीं है, ठीक है, चलिए ध्यान रखेंगे, बी ऑप्शन राइट है उनतालीस का। प्रश्न नंबर चालीस आपका पूछा गया है, एक शोध रिपोर्ट में चर्चा अनुभाग की क्या भूमिका है? तो शोध निष्कर्षों की व्याख्या करने और मौजूदा साहित्य में, मौजूदा साहित्य से उनकी तुलना करने के लिए होती है, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट है आपका चालीस का। प्रश्न नंबर इकतालीस क्या पूछा गया है, निर्णय लेने वाले पदों पर महिलाओं की पहुंच सुनिश्चित करने के लिए कौन सा कारक महत्वपूर्ण है? तो लिंग कोटा महत्वपूर्ण होता है। ये ऑप्शन राइट है आपका इकतालीस का।
प्रश्न नंबर बयालीस पूछा गया है, संगठित क्षेत्र में काम करने का प्रमुख लाभ क्या है? नौकरी की सुरक्षा और लाभ होता है। बी ऑप्शन करेक्ट है बयालीस का। प्रश्न नंबर तिरालीस क्या है? निम्नलिखित में से कौन सा गैर संभाव्यता नमूनाकरण तकनीक का एक प्रकार नहीं है? तो स्तरीकृत नमूनाकरण, बी ऑप्शन राइट है तिरालीस का। प्रश्न नंबर चौवालीस क्या पूछा गया है? निम्नलिखित में से कौन उद्यमियों के लिए वित्तीय प्रबंधन का एक प्रमुख घटक है? बजटिंग है। B option sorry option number A right है चौवालीस का। चलिए प्रश्न नंबर पैंतालीस देखेंगे क्या पूछा गया है। महिला संगठनों की सफलता के लिए कौन सा कारक आवश्यक नहीं है? लिंग आधारित हिंसा को बढ़ावा देना, सी ऑप्शन राइट है पैंतालीस का। प्रश्न नंबर छियालीस आपका पूछा गया, निम्नलिखित में से कौन सा कार्यस्थल में महिला संगठनों का सामान्य लक्ष्य नहीं है? लिंग रूढ़िवादिता को मजबूत करना, सी ऑप्शन राइट है छियालीस का। प्रश्न नंबर सैंतालीस पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा संगठित क्षेत्र के व्यवसायों की एक विशिष्ट विशेषता है? तो श्रम कानूनों और विनियमों का अनुपालन, सी ऑप्शन राइट है सैंतालीस का। चलिए प्रश्न नंबर अड़तालीस आपका क्या पूछा गया है? महिला संगठनों के बीच सामूहिक शक्ति का उद्देश्य क्या है? वकालत के प्रयासों और प्रभाव को बढ़ाना, सी ऑप्शन राइट है अड़तालीस का। प्रश्न नंबर उनचास क्या पूछा गया है? महिला उद्यमियों के लिए बाजार अनुसंधान का क्या महत्व है? तो वह यह जोखिम आमतौर पर अनिश्चितताओं को कम करता है, बी ऑप्शन राइट है उनचास का। प्रश्न नंबर पचास पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य प्रकार का महिला संगठन नहीं है? कारपोरेट उद्यम, बी ऑप्शन राइट है पचास का। प्रश्न नंबर इक्यावन क्या पूछा गया है? निम्नलिखित में से कौन सी एक सफल महिला उद्यमी की विशेषता है? अनुकूलनशीलता और लचीलापन, सी ऑप्शन राइट है आपका। प्रश्न नंबर फिफ्टी टू है, बावन नंबर, किस प्रकार की उद्यमिता सामाजिक, सांस्कृतिक या पर्यावरणीय मुद्दों को संबोधित करने पर केंद्रित है? तो सामाजिक उद्यमिता है, सी ऑप्शन राइट है बावन का। प्रश्न नंबर तिरपन आपका पूछा गया है, पारंपरिक रूप से पुरुष प्रधान क्षेत्रों में महिला नेतृत्व को बढ़ावा देने की रणनीति क्या है? तो सलाह और नेटवर्किंग के अवसर प्रदान करना, बी ऑप्शन राइट है तिरपन का। प्रश्न नंबर फिफ्टी फोर है, महिलाओं के लिए उद्यमिता विकास कार्यक्रम का प्राथमिक लक्ष्य क्या है? सशक्तिकरण और आर्थिक स्वतंत्रता, सी ऑप्शन राइट है चौवन का। प्रश्न नंबर पचपन आपका पूछा गया है, महिला संगठनों का प्राथमिक तत्व, सॉरी महिला जो संगठन है उसका प्राथमिक लक्ष्य क्या है? तो प्राथमिक लक्ष्य होता है महिलाओं को सशक्त बनाना और लैंगिक समानता की वकालत करना, बी ऑप्शन राइट है प्रश्न नंबर पचपन का।
प्रश्न नंबर 56 है, छप्पन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी महिला संगठनों द्वारा हाशिए पर रहने वाले समुदायों को सशक्त बनाने के लिए, समुदायों को सशक्त बनाने के लिए उपयोग की जाने वाली रणनीति नहीं है? सामाजिक बहिष्कार को बढ़ावा देना, बी ऑप्शन आपका राइट है 56 का। प्रश्न नंबर 57 सत्तावन नंबर, महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण में क्या बाधा है? कार्यस्थल में लिंग भेदभाव, सी ऑप्शन राइट है सत्तावन का। प्रश्न नंबर अंठावन पूछा गया है, महिला संगठन सामुदायिक विकास में किस प्रकार योगदान देता है? सहयोग और सामूहिक कार्यवाही को बढ़ावा देकर के, बी ऑप्शन राइट है अंठावन का। प्रश्न नंबर उनसठ क्या पूछा गया है, ग्रामीण क्षेत्रों में महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने की क्या रणनीति है? व्यावसायिक प्रशिक्षण और कौशल विकास प्रदान करना, बी ऑप्शन राइट है उनसठ का। प्रश्न नंबर साठ क्या पूछा गया, कौन सा कारक लैंगिक वेतन अंतर से जुड़ा नहीं है? तो पुरुषों और महिलाओं के बीच जैविक अंतर, सी ऑप्शन राइट है साठ का। प्रश्न नंबर इकसठ क्या पूछा गया है, शिक्षा तक पहुंच महिला सशक्तिकरण में कैसे योगदान देती है? तो उनके ज्ञान और कौशल का विस्तार करके, सी ऑप्शन राइट है इकसठ का। प्रश्न नंबर सिक्सटी टू है, बासठ नंबर, शोध प्रकाशन प्रक्रिया में सहकर्मी समीक्षा का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य होता है शोध निष्कर्षों की सटीकता और विश्वसनीयता सुनिश्चित करने के लिए, ए ऑप्शन राइट है बासठ का। प्रश्न नंबर तिरसठ आप लोगों को क्या पूछा गया था? परिकल्पना, ठीक है, सॉरी पक, प, सॉरी पकिल्पना लिखा है तो यहाँ परिकल्पना लिखना चाहिए था, ठीक है, टाइपिंग में गलती हुई है, कोई बात नहीं। चलिए, परिकल्पना परीक्षण में शून्य परिकल्पना का उद्देश्य क्या है? तो सांख्यिकी तुलना के लिए आधार प्रदान करने के लिए, सी ऑप्शन आपका राइट है तिरसठ नंबर प्रश्न का। प्रश्न नंबर चौंसठ पूछा गया सिक्सटी फोर, निम्नलिखित में से कौन सा महिला सशक्तिकरण का घटक नहीं है? तो महिला सशक्तिकरण का घटक सीमित निर्णय लेने की शक्ति, सी ऑप्शन राइट है आपका चौंसठ का। प्रश्न नंबर पैंसठ क्या पूछा गया है, उद्यमिता विकास के संदर्भ में एस डब्ल्यू ओ टी विश्लेषण का क्या अर्थ है? तो एस डब्ल्यू ओ टी का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है स्ट्रेंथ्स, वीकनेस, अपॉर्चुनिटीज़ और थ्रेट्स, ठीक है, ताकत, कमजोरियां, अवसर और खतरे, ये ऑप्शन राइट है पैंसठ का। प्रश्न नंबर सिक्सटी सिक्स है, छाछठ नंबर प्रश्न आपका क्या पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा महिला उद्यमिता का संभावित लाभ नहीं है? तो संभावित लाभ नहीं है लैंगिक समानताओं में वृद्धि, सी ऑप्शन राइट है आपका सिक्सटी सिक्स, छाछठ नंबर प्रश्न है। प्रश्न नंबर सड़सठ है, सिक्सटी सेवन, महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने की प्रमुख रणनीति क्या है? तो प्रमुख रणनीति है शिक्षा तक समान पहुंच प्रदान करना, ठीक है, ये ऑप्शन राइट है आपका सिक्सटी सेवन का।
प्रश्न नंबर 68 है, महिला संगठन समाज में क्या भूमिका निभाते हैं? महिला संगठन समाज में महिलाओं के लिए सहायता, संसाधन और वकालत प्रदान करते हैं। सी ऑप्शन राइट है अड़सठ का। प्रश्न नंबर उनहत्तर आपका पूछा गया है, सामाजिक शिक्षण सिद्धांत के अनुसार व्यक्ति लैंगिक भूमिकाएं कैसे प्राप्त करते हैं? तो पूछा क्या है सामाजिक शिक्षण सिद्धांत के अनुसार, तो प्रत्यक्ष सुदृढ़ीकरण और दंड के माध्यम से। बी ऑप्शन राइट है आपका उनहत्तर का। प्रश्न नंबर सत्तर आपका क्या पूछा गया है, विकासवादी मनोविज्ञान के अनुसार साथी चयन में लिंग भेद का प्राथमिक कार्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हमें नहीं मिला है। बी और डी में से कोई आपका एक हो सकता है। कमेंट करके आप लोग बताइएगा कि ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा कि डी करेक्ट होगा, ठीक है। चलें, प्रश्न नंबर 71 है, इकहत्तर नंबर प्रश्न पूछा, समुदायों में महिलाओं को सशक्त बनाने का परिणाम क्या है? तो बेहतर सामाजिक विकास होगा भैया, सी ऑप्शन राइट है इकहत्तर का। प्रश्न नंबर बहत्तर है, 72 नंबर, कौन सा संगठन महिला उद्यमियों को वित्तीय और तकनीकी सहायता प्रदान करने के लिए समर्पित है? तो संयुक्त राष्ट्र महिला है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट है। प्रश्न नंबर 73 पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सफल उद्यमी का लक्षण नहीं है? विफलता का डर, ये ऑप्शन राइट है 73 का। प्रश्न नंबर 74 पूछा है, कौन सा अंतर्राष्ट्रीय संगठन लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने को समर्पित है? तो आपका यूएन वोमेन है, ठीक है, सी ऑप्शन आपका राइट होगा। चलें, प्रश्न नंबर 75 लास्ट प्रश्न है, किसी एक नए उत्पाद या सेवा बाजार में लाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो लाने की प्रक्रिया को उत्पाद विकास बोलते हैं, ठीक है, प्रोडक्ट डेवलपमेंट बोलते हैं, सी ऑप्शन राइट है। तो आपके 75 क्वेश्चन मैंने सारे सॉल्व करा दिए हैं, कमेंट करके बताइएगा आपके कितने आ, सही हुए हैं, ठीक है। अच्छा, जिनका एग्जाम नहीं हुआ है वो इस प्रश्न पत्र को आगे ज़रूर शेयर कर देंगे व्हाट्सएप पर, और जिनका एग्जाम हो गया है, ठीक है, जो यहाँ पर अपना आंसर की मिला है वो भी व्हाट्सएप पर सेंड कर देंगे अपने दूसरे दोस्तों को, वो भी अपना आंसर की मिला लेंगे, ठीक है। चले, आप लोगों से रिक्वेस्ट है और ये आपकी जिम्मेदारी भी है, ठीक है। चले, जय हिंद, जय भारत।